Good evening all of you. I hope you all are fine. Now start exercise 12.2 from question 2. Question 2 से स्टार्ट करते हैं क्योंकि क्वेश्चन वन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर टू में हम स्टेटमेंट रीड करो तो उसमें गिवन है find the circumference of a circle whose radius is, it means radius given है, रेडियस है 10.5 सेंटीमीटर और हमें सरकमफ्रेंस निकालनी है सर्कल की, तो सर्कल की सरकमफ्रेंस है C is equal to two pi R. Clear है? तो हमें जो ये आर है ये हमारी रेडियस गिवन है ऊपर 10.5, तो वैल्यू पुट करेंगे two into twenty two upon seven multiply ten point five. Okay, इसका डेसिमल हम रिमूव करेंगे तो आपका नीचे क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा। और ये सेवन से इसे कट करेंगे, सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, वन हंड्रेड फाइव है, ये फिफ्टीन पर चला जाएगा। ठीक है, फिर हम ठीक है इतना करके ऊपर की जितना भी है उसको मल्टीप्लाई करेंगे, two multiply twenty two multiply three, जो आपका फिफ्टीन आया है, सॉरी फिफ्टीन आया है जो, तो अपोन में टेन। ठीक है, अब यहाँ पे देखो टू फाइव ज़ा टेन, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन और फाइव से फिफ्टीन को करेंगे तो थ्री जा पे चला जाएगा, तो हमारा आ जाएगा यहाँ पे कितना, सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर। ऐसे ही हम इसके फोर पार्ट गिवन है तो हम फोर के फोर पार्ट इसी तरीके से करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड में चलते हैं, find the circumference of a circle whose diameter is. अब पहले वाले क्वेश्चन में रेडियस गिवन था, सेकंड को थर्ड क्वेश्चन में डायमीटर गिवन है, तो डायमीटर है फोर्टीन सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमें जब सर्कल का जब रेडियस गिवन है तो सरकमफ्रेंस का जो फॉर्मूला है वो टू पाई आर हो जाता है, और अगर डायमीटर गिवन है तो टू आर की जगह क्या लग जाएगा, डायमीटर, क्योंकि डायमीटर क्या होता है हमारा, ट्वाइस ऑफ द रेडियस, तो ये हो जाएगा पाई डी। तो यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और डी की वैल्यू क्या गिवन है फोर्टीन, तो सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ट्वेंटी टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फोर्टी फोर सेंटीमीटर। इसके बेटा फोर्थ पा, फोर पार्ट गिवन है, मैंने फर्स्ट पार्ट आपके लिए किया है, rest of the part you will do. Okay, now question number four है find the radius of a circle. हमें सर्कल की रेडियस फाइंड करनी है। ठीक है, तो हमें गिवन है, सरकमफ्रेंस गिवन है फोर्टी फोर सेंटीमीटर। अब हमें सरकमफ्रेंस गिवन है, ठीक है, पहले वाले क्वेश्चन में रेडियस गिवन थी, उसके बाद हमें डायामी-, डायमीटर गिवन था, अब हमें सरकमफ्रेंस गिवन है। तो सरकमफ्रेंस गिवन है तो इसका जो फॉर्मूला है रेडियस निकालने का, रेडियस का, तो हमें पता है सरकमफ्रेंस टू पाई आर होती है, और यहाँ से हम रेडियस फाइंड करेंगे तो आर आ जाएगा सी अपॉन टू पाई। तो सभी को, ये जितने भी इसके पार्ट हैं उसमें यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे, R is equal to C upon two pi. तो यहाँ पे वैल्यू पुट करो, सी कितना गिवन था, फोर्टी फोर गिवन है, upon two multiply twenty two upon seven, तो सेवन ऊपर चला जाएगा, ये जो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन है ये सेवन है, ये ऊपर चला गया, ठीक है, ये वाला तो यहाँ पे जाएगा, तो हम इसे क्या कर लेंगे, forty four upon two ये seven two multiply twenty two, यानी कि ट्वेंटी टू अपॉन सेवन था तो सेवन ऊपर चला गया, ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी टू, ये टू जा पे कट हो गया हमारा, ये चलो टू जा और ट्वेंटी तो वन जा पे ये कट हो गया, तो हमारा आ गया सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। ऐसे ही आगे हम इसके जो भी अदर पार्ट हैं वो कर लेंगे। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमें पेरीमीटर फाइंड करना है और जो हमें गिवन फिगर है, फर्स्ट फिगर हमें गिवन है, एक रेक्टेंगल गिवन है और एक सेमी सर्कल गिवन है, ठीक है। रेक्टेंगल के साथ हमें सेमी सर्कल गिवन है, ठीक है। और जो ये हमें ये ये जो फिगर में ये रेक्टेंगल, इसमें ये डॉटेड गिवन है, ये सिक्स में, हाँ ये डॉटेड फॉर्म में है, इसकी जो ब्रेड्थ है वो सिक्स मीटर है और लेंथ ट्वेल्व मीटर है। ये सिक्स मीटर, ये ट्वेल्व मीटर है। ये रेक्टेंगल पहले ही बोल रखा है और ये सी फोर हमारा एस है, ये सेमी सर्कल है, ठीक है। अब हमें पेरीमीटर निकालना है, तो पेरीमीटर रेक्टेंगल का हमें पता है two into length plus breadth होता है, तो two into twelve plus six कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आ गया two into twelve plus six eighteen हो जाएगा, ठीक है। तो आ जाएगा हमारा कितना, एटीन और is equal to thirteen six metre, thirty six metre आ जाएगा। देखो हमें यहाँ पे मल्टीप्लाई करने की, अगर हम मल्टीप्लाई करें ये दोनों क्या इसमें ब्रैकेट में आते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, जो डायामीटर है सर्कल का वो डी, डी गिवन है सिक्स मीटर और आर फाइंड करेंगे हम तो वो हो जाएगा हमारा सिक्स अपॉन टू, तो आ जाएगी थ्री मीटर। सरकमफ्रेंस हमें पता है जो आ, आ, क्या कहते हैं सर्कल की सरकमफ्रेंस टू पाई आर होती है, तो ये सेमी सर्कल है तो इसकी कितनी हो जाएगी, पाई आर हो जाएगी। जो पाई आर है तो वो आ जाएगा twenty two upon seven multiply three, क्योंकि रेडियस ऊपर हमने थ्री रखी है ये वाली, तो ये आ जाएगा सिक्सटी सिक्स अपॉन सेवन। तो जो टोटल पेरीमीटर है हम निकालेंगे, तो जो टोटल पेरीमीटर है वो है two into length plus breadth plus pi r plus d. तो ये हमारी पाई आर हो गई और ये हमारा क्या है, डायामीटर गिवन है पाई आर प्लस डी, ये डी फॉर डायामीटर, ठीक है, क्योंकि फिगर में हमें डी की वैल्यू भी गिवन थी। तो ये आ गया thirty six plus sixty six upon seven plus जो डायामीटर सिक्स गिवन था। अब हम इसे सोल्व करेंगे पूरे क्वेश्चन को, तो हमारा आंसर आ जाएगा fifty one point four two metre. ये आपने सोल्व करना है, ठीक है बेटा। Now move to the next part. जिसका नेक्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट है, उसकी जो फिगर गिवन है वो भी उसमें क्या है, एक रेक्टेंगल गिवन है और दो उसके क्या है, सेमी सर्कल गिवन है, ठीक है। रेक्टेंगल और साइड में सेमी सर्कल है, एक सेमी सर्कल ये, एक सेमी सर्कल ये है। जो सेमी सर्कल है इसके बीच में जो ये है, ये ये वाला, ये रेडियस गिवन है सेवन सेंटीमीटर, ठीक है, हाँ सेवन सेंटीमीटर है।
ठीक है, और यहाँ पे भी सेवन सेंटीमीटर है ये भी, ठीक है। और रेक्टेंगल की जो लेंथ है वो ट्वेंटी एट मीटर गिवन है, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर गिवन है। अब हमें क्या निकालना है, पेरीमीटर। पेरीमीटर निकालेंगे तो तीन, तीनों का निकलेगा, एक सेमी सर्कल ये है रेक्टेंगल का निकलेगा और दूसरे सेमी सर्कल का निकलेगा। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, रेक्टेंगल के पेरीमीटर के लिए हमें ब्रेड्थ भी चाहिए, और जो ब्रेड्थ होगी हमारी वो भी, अब देखो जो ये अगर ये रेडियस सेवन सेंटीमीटर है तो जो डायमीटर होता है डी वो क्या होता है, टू आर होता है ना, diameter is equal to twice the radius. तो हमें तो रेडियस तो सेवन है तो टू इंटू सेवन करेंगे तो फोर्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा जो डायामीटर है सर्कल का वो हो गया फोर्टीन। इट मीन्स इसकी जो ब्रेड्थ है वो हमारी कितनी आ गई, फोर्टीन आ गई। अब हम पेरीमीटर राइट करेंगे, टोटल पेरीमीटर करेंगे सभी फिगर का, तो हम राइट करेंगे टोटल पेरीमीटर। अब यहाँ पे टी पी की फॉर्म में लिखूंगी टोटल पेरीमीटर को, टी डॉट पी, ठीक है। तो अब मैं राइट करूँगी टू इंटू जो रेक्टेंगल का है two bracket start twenty eight plus fourteen, ठीक है, प्लस टू ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा, प्लस में टू क्योंकि दो सेमी सर्कल हैं तो फॉर्मूले में, और ब्रैकेट स्टार्ट पाई आर की formula twenty two upon seven multiply seven क्योंकि रेडियस है, और प्लस में फोर्टीन जो डी डायामीटर गिवन है। अब इसे कट करेंगे, सेवन से सेवन कट हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो ऊपर वाले में ये टू इंटू ये फोर्टी टू हो जाएगी, two into forty two, twenty eight को और फोर्टीन को ऐड करोगे तो फोर्टी टू हो जाएगा, प्लस में टू, टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू में फोर्टीन करेंगे तो वो भी थर्टी सिक्स हो जाएगा, तो टू इंटू थर्टी यहाँ पे थर्टी सिक्स राइट करूँगी मैं। अब इसे सोल्व करेंगे तो आ जाएगा टू इंटू फोर्टी टू आ जाएगा हमारा एटी फोर और वो हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू। तो आंसर में हमारा आ जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। I hope you have understood and you will do the rest part, third, fourth and fifth part. Okay, do these questions in a fair register.